नमस्कार दोस्तों मैं सुजीद कुमार एडवांस एक्सल ट्रेणिंग सेंटर से आपका स्वागत करता हूँ इस यूटूब वीडियो टिटोरियल ने जहां हम सीखते हैं एडवांस एक्सल दोस्तों आज मैं आपके एक बहुत ही मज़़ार चीज एक्सल में बताने वाला हूँ क्योंकि इसकी पता मुझे भी कुछ दिन पहले हैं लगा है लेकिन अगर मैं बोलू कि राइट टू लेफ्ट मुझे ना कि इसके डेट के विहाब पे मुझे इसको डुनना है तो पुर बोले है से इसके लिए हम ऐंच और इंडेक्स लगाते हैं जैसा कि मैच और इंडेक्स लेटे रिटू जो मैंने आपको अफलोड करकें लेकिन हम भी लोकड साद माधियन से भी कर सकते हैं कि मैं पार डेटेटा है और मुझे क्या करना है कि मुझे करना है कि यहाँ 26 जनवरी को कौन था यह पता करना है मतलब कि मुझे 26 का तारिक में डाल लूँ कि 26 तारिक को डेट हो गया और मुझे यहाँ पे मेन पता करना है तो इसके लिए आप जो है हमेशा वी लूकप के साथ मैच इंडेक्स इस्तेमाल करते हैं मैच वी लूकप की जगापे लेकि विट वी लूकप भी हो सकता है एक सिंपल साज स्टेप करने पर देखे हम वी लूकप का फॉर्मा लगाएंगे डेट को स्लेक्ट किया लूकप बैलू है Table area में मैं क्या करूँगा कि मैं यहाँ पे दूँगा formula choose choose में color bracket में 1,2 रखूँगा and comma मैं पहले date को select करूँगा and comma फिर मैं police को select करूँगा ठीक है उसके बाद हम choose की राये close करते हैं and comma 2,0 और इसके बाद आप enter मार दीज़े result कवीता आगया 26 कवीता है date change कीज़े मुझे 11 जन्बरी के चाहिए 11 जन्बरी के उदाय है अब इस work कैसे कर रहा है इसके बारे में चली जानते है इस work कर रहा है कि हमने इसको evaluate करते है date आगया choose formula तो choose formula में क्या करता है कि हमेरे यहाँ पर 1 and 2 दे रखा है तो पहरे बताए यह choose करता क्या है जैसे कि आपके पास दो है कि दो सीज़े है data 1 और आपके पास data 2 तो मैं चाहते हूँ कि मैं यहाँ पर 1 लिखू तो यहाँ पर data 1 शो हो अगर 2 लिखू तो data 2 शो हो तो उसके लिए हम choose का formula लगाते हैं कि choose इसको select किया और कॉमा उपर वाले को select किया और कॉमा नीचे वाले को select किया तो 1 आएगा तो data 1 आएगा 2 आएगा तो 2 आएगा data 2 आएगा तो यहाँ भी सेम जी होई इसलिए हमने 1 & 2 लिया और जैसे कि मैंने बताया था कि हमने पहले date को select किया तो पहले यहाँ पर curly वाइगेट में error form में data we look up कर मिला curly वाइगेट में date and name then date and name date and name मतलब कि choose function क्या किया इसको swap कर दिया swap करने से क्या हुआ कि वी लुकप के इसा result चाहिए ऐसा result मिलगी है और data हमारा work कर दिया तो जो left to right के सब्सक्राइब right to left का जो method है उसको हम वी लुकप के दुजिए ही solve करके आप वता दिया आप इसका इस्तमार कर अपने real life में use कर सकते है एक्सल कर दिया उसके लावा कभी भी किसी भी तरह के problem हो किसी भी तरह के चीज़े पूछने हो तो टेलिफॉनिक सपेट जो है ना टेलिफॉनिक सपेट जो support जो है हर किसी को free होता है तो आप हम हमें कभी भी call करके मुझसे आप फोन करके पूछ सकते हमान नंबर आपके स्क्रीन पर दिया हुआ है साथ में मेरी website ipt india.com पर जाओगे वहां पर मेरे सारे courses हैं और सारे dvds बगर हैं वह आप purchase कर सकते मुझसे इसके अलावा अगर आपको चाहते हैं कि आप मेरे साथ लाइब में तो आप मेरे साथ लाइब मेरे साथ जोड़े go to meeting software के माध्यन से हमनों live classes देते हैं जैसे में recording आपके साथ direct interrupt में रहूंगा तो लाइब आप हमारे साथ सीख सकते हैं लेकिन पछंड आपको देते हैं तो आप साथ भी लगा के अच्छा लगा, और दैमो लएम के अच्छा लगा, तो अबुसर्प अच्छा लगा तो लयक किजिए सब्सक्राइब करके गर आपने न आप में ہے दिलुकrat को आपको अच्छा लगा है नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सिस्क्राइब कीजिए ताकि आगे चलके सारे जो वीडियोज है वो वीडियोज आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा जो भी मैं रिकॉर्ड करूंगा आपके वो मिलने स्टार्ट हो जाएगे और किसी भी तरह की प्रॉल्म हो तो मुझे जरूर्ब बद किजिएगा थैंक्स पर बाच्किन इस वीडियोज वीडियोज आपके शाएगे थैंक्स पर वाच्किन दिश वीडियोज वीडियोज आएगे